Hey guys, good morning. क्या है हाल है आप लोगों के? तो CAPF सेशन में आप सभी का welcome है, जहां मैं आपको साइंस के पीवाईक्यू प्रैक्टिस कराने जा रही हूं। So guys yes I am live now. जल्दी से अब आप लोग भी आ जाइए ताकि हम आज के इस क्लास को स्टार्ट करें। मैंने सेशन को दो मिनट पहले ही स्टार्ट कर दिया। मैंने कहा चलो अब जब मैं टाइम से आ ही गई हूँ तो हम क्या पता दो सेशन को पहले स्टार्ट कर दें, क्योंकि लेट करने का कोई फायदा ही नहीं होता। So yes guys I am live now, good morning. और इस संडे में आप सभी का welcome है सेशन में। तो बच्चा देखो क्या था कि फ्राइडे मेरी क्लास हो नहीं पाई थी, सैटरडे भी नहीं हो पाई थी, तो मैंने कहा चलो संडे ही बच्चों को पढ़ा दिया जाए, है ना। सो आज हम लोग पढ़ेंगे CAPF के लास्ट फाइव इयर्स में से कुछ ऐसे क्वेश्चंस जो बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर्स के रह चुके हैं और थोड़ा सा ये हाई लेवल क्वेश्चंस थे, ठीक है, जहाँ पे आपको मिलेगी फुल एक्सप्लेनेशन और साथ में आपको थ्योरी कंटेंट मिलने वाला है। सो गाइज आप सभी का welcome मेरे सेशन में, साइंस बाय निहारिका राठौर में आप सभी का welcome है। और आज हम CAPF के पीवाईक्यू प्रैक्टिस करने जा रहे हैं। जी हाँ, आज हम लोग CAPF के पीवाईक्यू प्रैक्टिस करने जा, जा रहे हैं। सो क्या आप सभी लोग रेडी हैं? सत्य, संदीप, आदर्श, अभय, हेलो बच्चा, हेलो। सो बच्चा स्टार्ट करते हैं सेशन को बहुत ही प्यारे मोटिवेशनल क्वोट्स के साथ। तो आज का थॉट आप सबके सामने लिखा हुआ है, ठीक है, और इस थॉट के साथ आज की क्लास का CAPF साइंस में आज मैं आप लोगों के लिए थर्टी क्वेश्चंस का सेट लाई हूँ। जी हाँ, आज मैं थर्टी पीवाईक्यू आपको कराने जा रही हूँ। बच्चा बहुत सारे पीवाईक्यू हैं, लगभग आप लगभग डेढ़ सौ प्लस पीवाईक्यू हैं, इनमें से थर्टी पीवाईक्यू आज मैं आप लोगों के लिए लेके आई हूँ। सो मैं करने जा रही हूँ बिना देरी करे स्टार्ट। तो पहला क्वेश्चन हम लोगों के बारे में, हम लोगों से क्या पूछा गया है? पहला क्वेश्चन आया है आप लोगों से किस चीज के बारे में? नाइट्रोजन साइकिल के बारे में। और ये आपका एनवायरमेंटल साइंस का क्वेश्चन है। जी हाँ, ये एनवायरमेंटल साइंस का क्वेश्चन है, क्लास ट्वेल्थ का पूछा गया क्वेश्चन है एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का। मैं आपको साथ साथ बता के चलूंगी कौन सा लेसन कौन सी क्लास से आया है। तो ये क्लास ट्वेल्थ का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है कौन सा बैक्टीरिया, कौन सा बैक्टीरिया जो होता है नाइट्रोजन फिक्सिंग में हेल्प करता है और ये लेग्यूमिनियस प्लांट के रूट के अंदर पाया जाता है। ये क्या करता है? ये नाइट्रोजन को अमोनिया में कन्वर्ट करता है। पहली बात, ये नाइट्रोजन को अमोनिया के अंदर कन्वर्ट करता है। जी हाँ, ये नाइट्रोजन को अमोनिया के अंदर कन्वर्ट करता है। पेपर टू की क्लास बच्चा मैं बता तो रही हूँ, ये नाइट्रोजन को अमोनिया के अंदर कन्वर्ट करता है और उस अमोनिया से कन्वर्जन होता है अमोनिक एसिड का। जी हाँ, अमोनिक एसिड का, ठीक है, उस आपके अमोनिया से अमोनिक एसिड का फॉर्मेशन होता है, जिसको आप अमीनो एसिड भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं इसको? आप लोग अमीनो एसिड भी कहते हैं। और नाइट्रोजन, जी हाँ, नाइट्रोजन आपका वो एलिमेंट है जो प्रोटीन सिंथेसिस करता है। जी हाँ my dear, अगर क्वेश्चन आ जाए कि हमारे नेचर में प्रोटीन सिंथेसिस कौन से मिनरल के द्वारा होता है, तो उसमें आपके नाइट्रोजन का रोल पाया जाएगा। अब हम पढ़ेंगे कौन सा वो बैक्टीरिया है। बताइए बच्चा राइट आंसर क्या आ जाएगा? आदर्श है, यहाँ पे रवि है, यहाँ पे संदीप है।
मंजिल क्या है, रास्तों का क्या हौसला जो कोई, ओहो चलो जी ठीक है। मैम निबंध की क्लास कहाँ होगी? बच्चा निबंध की क्लास आपको अतुल सर बताएंगे कि कहाँ पे होगी। अभी के लिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर जाएगा राइजोबियम बैक्टीरिया। राइजोबियम बैक्टीरिया हो जाए होता है जो लेग्यूमिनस प्लांट के अंदर पाया जाता है। ये प्लांट्स कौन कौन से होते हैं? ये होते हैं आपके मटर, चने और दाल के पौधे, ठीक है जी। ये होते हैं वह पौधे जो नाइट्रोजन फिक्सेशन कराते हैं, उनको बोलते हैं लेग्यूमिनियस प्लांट। क्या बोलते हैं मेरे बच्चा? लेग्यूमिनियस प्लांट यानी कि फलीदार पौधे। क्या बोलते हैं? फलीदार पौधे, इन्हीं को हम लोग बोलते हैं। तो इस प्रोसेस में क्या होता है, नाइट्रोजन अमोनिया के अंदर कन्वर्ट होता है, फिर वहां से अमीनो एसिड का कन्वर्जन होता है और प्रोटीन सिंथेसिस भी होता है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन कहता है which of the following blood protein regulate the amount of water in plasma. Plasma जो है ये हमारे ब्लड का पार्ट है। प्लाज्मा जो है हमारे ब्लड का पार्ट है। हमारे ब्लड के अंदर पचपन परसेंट प्लाज्मा पाया जाता है। प्लाज्मा का कलर कैसा होता है? पेल येलो होता है। और प्लाज्मा का कलर पेल येलो बिलीरुबिन के कारण होता है। किसके कारण होता है? बिलीरुबिन के कारण पाया जाता है। अब आपको मुझे क्या बताना है? आपको मुझे ये बताना है कि बच्चा प्लाज्मा के अंदर जो पानी पाया जाता है, जी हाँ, प्लाज्मा के अंदर जो पानी पाया जाता है वो कौन सा प्रोटीन स्टोर करता है, यानी कि कौन है ऑस्मो रेगुलेटर। जी हाँ, कौन है osmo regulator of in blood? Blood का ऑस्मो रेगुलेटर कौन सा है जो प्लाज्मा के अंदर काम करता है? ग्लोब्यूलिन, एल्ब्यूमिन, फिब्रिन या फ्यूबिलिन। ये क्लास टेंथ लेवल का क्वेश्चन है। जी हाँ, ये क्लास टेंथ लेवल का क्वेश्चन है। तो बच्चा आपको CAPF में क्लास टेंथ भी पढ़ना है और हल्का फुल्का ट्वेल्थ लेवल पढ़ना है। एनवायरमेंटल केमिस्ट्री का पहला ही क्वेश्चन ट्वेल्थ क्लास से आया था। बोलो जी लाइव आ गई मैम? यस मेरे बच्चा, मैं लाइव आ चुकी हूँ। राजू भाई, रवि देव, बिल्कुल जी एक खबर पहले ही, जी हाँ मैंने आपको ग्रुप में सब में मेंशन किया था कि क्लास ग्यारह बजे होगी, क्योंकि मेरे मेरे पास दो घंटे खाली थे, तो मैंने कहा चलो ना बच्चों से मिलने का मन करा तो क्लास को पहले ही कर देते, इसलिए मैंने क्लास पहले करवा दी थी। ठीक है, चलो जी मेरे बच्चा यहाँ पे राइट आंसर क्या आ जाएगा? एल्ब्यूमिन प्रोटीन। ये जो आपका एल्ब्यूमिन प्रोटीन होता है ये आपके प्लाज्मा के अंदर पानी की कंसंट्रेशन को बैलेंस रखता है, इसको बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेटर ऑफ ब्लड। क्या बोलते हैं इस प्रोटीन को? बोलते हैं ऑस्मो रेगुलेटर ऑफ ब्लड। ठीक है, बहुत बढ़िया। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन किसके ऊपर आया था? ह्यूमन डिजीज के ऊपर। ह्यूमन डिजीज जो है ये हमेशा आपके CAPF में पूछी जाती है। तो यहाँ पे क्वेश्चन आया है डाउन सिंड्रोम में। बच्चा डाउन सिंड्रोम जो होता है, सबसे पहली बात इसको बोलते हैं ट्राइसोमी ट्वेंटी वन।
क्या बोलते हैं? ट्राइसोमी 21। जी हाँ, जब एक एक्स्ट्रा 21 क्रोमोसोम ऐड हो जाता है तब ये बीमारी होती है। अब बच्चा क्वेश्चन क्या कहता है कि डाउन सिंड्रोम का अनदर नेम क्या होता है? जी हाँ, क्वेश्चन कहता है कि डाउन सिंड्रोम का अनदर नाम क्या होता है? डाउन सिंड्रोम जो है बच्चा यह एक अनुवांशिकी रोग है, ठीक है, यह एक जेनेटिक डिसऑर्डर है और आपको पता है जितनी भी जेनेटिक बीमारियां होती है वह नॉन क्यूरेबल होती है। कैसी होती है? नॉन क्यूरेबल। तो अगर किसी इंसान को, अगर किसी बच्चे को डाउन सिंड्रोम है तो वह बच्चा कभी ठीक नहीं हो पाएगा। डाउन सिंड्रोम में बच्चा मेंटली रिटायर्ड होता है, रिटार्डेड होता है। कैसा होता है बच्चा? मेंटली रिटार्डेड होता है, मस्तिष्क से कमजोर होता है, उसका दिमाग उतना प्रॉपर काम नहीं करता। बच्चा मेंटली एबनॉर्मल यानी कि मेंटली रिटार्डेड होता है और डाउन सिंड्रोम को मोंगोलिज्म भी कहते हैं। जी हाँ, ये क्वेश्चन CAPF में आया था आपके कहाँ से बच्चा? मेरे ह्यूमन डिजीज से। अगला क्वेश्चन देखते हैं बच्चा क्या जाएगा। अगला क्वेश्चन आया है आप लोगों का टेंथ लेवल से। जी हाँ, अगला आया है टेंथ लेवल से और ये क्वेश्चन आया है नर्वस सिस्टम से। किससे आया है? नर्वस सिस्टम से आया है। बच्चा आपके तीन टाइप के नर्वस सिस्टम होते हैं ना, आपको पता होगा आपके तीन टाइप के क्या होते हैं, नर्वस सिस्टम होते हैं। ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम, ठीक है, एक होता है आपका सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ठीक है, तो एक आपका कौन सा नर्वस सिस्टम होता है, सिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम, है ना। तो बच्चा यहाँ पे पूछा गया क्वेश्चन है, which among the following is not a function of sympathetic nervous system in autonomic. जी हाँ, सिम्पैथेटिक, पैरासिम्पैथेटिक और सेंट्रल नर्वस सिस्टम, इस टाइप से तीन डिवाइड पाए जाते हैं। अब क्वेश्चन क्या कहता है बच्चा, जो सिम्पैथेटिक नर्व होती है हमारे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम में, उनका फंक्शन क्या नहीं होता। तो बच्चा हमेशा एग्जामिनर क्या नहीं होता उसको जरूर पूछ लेता है। तो बच्चा क्या है जो आपका सिम्पैथेटिक ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम नहीं करता? इनहेंस द हार्ट बीट, ये दिल की धड़कन को बढ़ाता है, ठीक है, रक्त वाहिकाओं को क्या करता है बच्चा, संकुचित करता है यानी कि कॉन्ट्रैक्ट करता है। बच्चा हमारे आंखों के प्यूपिल को डायलेट करता है या फिर यह हमारे यूरिनरी ब्लैडर को कॉन्ट्रैक्ट करता है। तो क्या है जो ये नहीं करता, वो जो नहीं करता वो नहीं आपको ढूंढना था। क्लास टेंथ लेवल का ये क्वेश्चन था। बताइए जी राइट आंसर क्या जाएगा। यहाँ पे देव कह रहे हैं मैम शायद डी, ठीक है, नीतू कुमारी कह रही है हेलो मैम, हेलो आदर्श, रवि कुमार, नीतू, मेरे बच्चा बोलो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा। अग्रिम भी आ चुके हैं, संदीप आ चुके हैं, रवि आ चुके हैं, अभिषेक आ चुके हैं। अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना, अब मेरी बात को थोड़ा ध्यान से सुनना ताकि मैं आपको यहाँ पे आंसर बता सकूं, ठीक है बच्चा। जो हमारा यूरिनरी ब्लैडर होता है, जी हाँ, जो हमारा यूरिनरी ब्लैडर होता है इसमें यूरिन होता है, ठीक है। तो बच्चा अगर हम बात करेंगे किस चीज की, इसकी कॉन्ट्रैक्शन की, तो वो कौन करता है? पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम करता है। कौन करता है? पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम करते हैं। जी हाँ, पैरासिम्पैथिक नर्वस सिस्टम जो होता है वो क्या करता है? कॉन्ट्रैक्शन करता है यूरिनरी ब्लैडर की, ठीक है। तो ये जो ऑप्शन है यह है आपका गलत दे दिया। मैम अगर हम बात करेंगे ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम की तो यह क्या करता है? रिलैक्सेशन करता है। ये क्या करता है? रिलैक्सेशन करता है आपके यूरिनरी ब्लैडर की। तो बच्चा याद रखना, अगर आपका ब्लैडर कॉन्ट्रैक्ट करता है तो पैरासिम्पैथिक के कारण, और अगर आप लोगों का रिलैक्सेशन होता है तो किसके कारण? सिम्पैथिक के कारण। Sympathetic nervous system, parasympathetic nervous nervous system और सेंट्रल नर्वस सिस्टम, ये तीन टाइप से नर्वस सिस्टम आपको पढ़ने होते हैं। अगला क्वेश्चन बहुत ही सिंपल सा है, ठीक है, food and nutrition class tenth का पूछा गया क्वेश्चन है। अगला चैप्टर बहुत ही सिंपल है, क्लास टेंथ लेवल का पूछा गया क्वेश्चन था। Which of the following parts of body store vitamin A, vitamin D as well as vitamin B twelve. जी हाँ, vitamin A, vitamin D, vitamin B twelve, इन तीनों का ही स्टोर ह्यूमन बॉडी के कौन से ऑर्गन में होता है? Red blood cell, pancreas, liver या फिर ब्रेन। बहुत सिंपल क्वेश्चन था, कई बार प्रैक्टिस करवाया भी हुआ था। ये आपका CAPF का पीवाईक्यू है। बोलो जी राइट आंसर क्या जाएगा? भीमू कह रहे Radhe Radhe ma'am, love you love you to all मेरे बच्चा। जागृति रवि कुमार, जागृति मुझे आपका मैसेज जो है ये शो हो रहा है, तो मेरे बच्चा बताइए राइट आंसर। बच्चा ये जो हमारा बॉडी का ऑर्गन है ना, ये एक मल्टीपल फंक्शन करता है, ठीक है। ये ऑर्गन मल्टीपल फंक्शन करता है, इसका काम एनर्जी को स्टोर करना भी होता है, फैट को भी ये स्टोर करता है, विटामिन को भी स्टोर करता है। सो राइट आंसर क्या जाएगा? लीवर जाएगा। जी हाँ मेरे बच्चा, राइट आंसर क्या जाएगा? लीवर जाएगा। मेरे बच्चा लीवर जो होता है ये विटामिन को तो स्टोर करता ही है, लीवर विटामिन्स को तो स्टोर करता है, इसके अलावा फैट को भी स्टोर करता है, ठीक है, एनर्जी को भी स्टोर करता है, और बच्चा ये बाइल जूस का भी सीक्रेशन करता है। हमारे लीवर में कितने परसेंट फैट होना जरूरी है, यह बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। बच्चा सेशन को लाइक करो, यहाँ पे पचास बच्चे देख रहे हैं और लाइक सिर्फ तीस है, बहुत गलत बात है। हमारे लीवर में पंद्रह परसेंट फैट होना जरूरी है, ठीक है। अगर पंद्रह परसेंट से ज्यादा फैट हमारे लीवर में आ गया तब क्या होता है? हमारा लीवर फैटी हो जाता है। तब क्या होता है मेरे बच्चा? हमारा लीवर फैटी होता है। तो हमारा लीवर फैटी कौन सी कंडीशन पे होता है? जब हमारे लीवर में फैट की परसेंटेज पंद्रह परसेंट से ज्यादा हो जाती है। राधे कृष्णा जी, बच्चा मैं सबको रिप्लाई कर रही हूँ, ठीक है। अगला क्वेश्चन, What will be the total energy of a satellite moving around the earth in a circular orbit with the speed v and having mass m? Oh my god, आपको क्या बताना है बच्चा? आपको बताना है टोटल एनर्जी। आपको क्या बतानी है? सैटेलाइट की टोटल एनर्जी, ठीक है, वो आपको बतानी है। तो सैटेलाइट की टोटल एनर्जी कितनी हो जाएगी जब वो सर्कुलर ऑर्बिट में क्या करेगी? मूव करेगी। बताइए जी राइट आंसर क्या पाया जाएगा? जी हाँ बताइए राइट आंसर क्या पाया जाएगा? जी हाँ, अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है, अगर कोई ऑब्जेक्ट मोशन में है तो पहली बात क्या है, वहां पे काइनेटिक एनर्जी यूज हो रही है। क्या हो रही है? काइनेटिक एनर्जी यूज हो रही है। सर्कुलर मोशन है, जी हाँ सर्कुलर मोशन है, काइनेटिक एनर्जी यूज हो रही है। क्या कोई बच्चा मुझे यहाँ पे राइट आंसर दे पाएगा? सी होना चाहिए। सी किस बिहाफ पे होना चाहिए बच्चा ये बताओ। वी की वैल्यू कितनी दे दी है बच्चा? यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी है वो आपकी नेगेटिव फेज में पाई जाएगी, तो यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर जाएगा हाफ एम वी स्क्वायर और नेगेटिव फेज। यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा? हाफ एम वी स्क्वायर, और यहाँ पे जो काइनेटिक एनर्जी थी वो आपकी नेगेटिव फेज में पाई जाएगी, क्योंकि यहाँ पे टोटल एनर्जी पूछी गई है। क्या पूछी गई है? Total energy. And total energy क्या होती है? के ई प्लस पी ई का सम। जी हाँ, यहाँ पे टोटल एनर्जी पाई जाएगी के ई प्लस पी ई का सम। तो पी ई यहाँ पे नेगेटिव में होएगी और नेगेटिव पॉजिटिव क्या करोगे तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? नेगेटिव में हो जाएगा। इसलिए यहाँ पे हम लोगों ने माइनस किया, लेकिन क्योंकि यहाँ पे जो हमारी पी ई है वो क्या है? नेगेटिव फेज में पाई गई है। ये क्वेश्चन फिजिक्स का था और ये क्वेश्चन क्लास नाइन्थ लेवल का पूछा गया क्वेश्चन है। ओ माय गॉड, नाइन्थ क्लास में ये क्वेश्चन था और हमें पता ही नहीं, नहीं पता था, पूछ लेना पीवाईक्यू है, अब आपने देख लिया है। CAPF की साइंस भी इतनी इजी नहीं आएगी, इसलिए मैं आपको आज पीवाईक्यू करा रही हूँ ताकि आप लोग देखें और आप लोग समझें। अगला क्वेश्चन कहता है which of these is a physical quantity that completely express the position and direction of the motion of a particle. बच्चा कोई एक ऐसी फिजिकल क्वांटिटी है जो आपकी कंप्लीटली पोजीशन और डायरेक्शन को बताती है एक पार्टिकल की, वो क्या है? फ्रीक्वेंसी है, डिस्प्लेसमेंट है, फेज है या फिर टाइम पीरियड है। बताइए जी बच्चा क्या है वह चीज, कौन सी है वह फिजिकल क्वांटिटी। सबसे पहले तो आपको देखना है कि बच्चा वो फिजिकल क्वांटिटी है, तो फिजिकल क्वांटिटी देखने के लिए आपको पता होना चाहिए कि फिजिकल क्वांटिटीज क्या होती है। बच्चा अगर ऑब्जेक्ट मोशन में है तो वो क्या कर रहा है? वाइब्रेशन मोड में है। बच्चा अगर ऑब्जेक्ट मोशन में होता है तो हमेशा उसके अंदर क्या होता है? वाइब्रेशन पाया जाता है। अगर हम वाइब्रेशन की बात करें तो यहाँ पे हम क्या लेते हैं? फेज लेके चलते हैं। जो फेज होता है, फेज वाइब्रेशन का वो पॉइंट होता है जहां पे आपको एक ऑब्जेक्ट की पोजीशन भी मिल जाती है और एक ऑब्जेक्ट की डायरेक्शन भी मिल जाती है उसकी मीन पोजीशन के साथ। विद रिस्पेक्ट टू क्या मिलती है?
With respect to mean position. Mean position के साथ आपको डायरेक्शन और पोजीशन मिल जाती है। तो राइट आंसर क्या जाएगा? राइट आंसर फेज जाएगा। बच्चों ने बोला डिस्प्लेसमेंट, फ्रीक्वेंसी, लेकिन फेज पढ़ा ही नहीं था क्योंकि ये क्लास इलेवेंथ की कॉन्सेप्ट है। मैंने कहा था ना यहाँ पे आपको इलेवेंथ, ट्वेल्थ, नाइन्थ, टेंथ का कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा। तो सीएपीएफ में आप देख सकते हैं कि class ninth, class tenth, class twelfth, eleventh हर चैप्टर से क्वेश्चंस पूछे गए हैं और यही है सीएपीएफ की साइंस का लेवल। कोई बच्चा अगर ये सोच रहा है कि नहीं सिर्फ एट्थ, नाइन्थ, टेंथ पढ़ के सीएपीएफ का साइंस निकाल लेगा, बिल्कुल गलत सोच रहा है मेरे बच्चा। सीएपीएफ की साइंस निकालने के लिए इलेवंथ क्लास के कुछ चैप्टर्स पढ़ने पड़ेंगे, कुछ ट्वेल्थ क्लास के भी पढ़ने पड़ेंगे और इसलिए मैं आज आप लोगों के लिए पीवाईक्यू लेके आई हूँ। अगला क्वेश्चन कहाँ से आया है मेरे बच्चा? अगला क्वेश्चन थर्मोडायनेमिक्स से क्लास इलेवंथ का पूछा गया क्वेश्चन है। जी हाँ, क्लास इलेवेंथ का थर्मोडायनेमिक्स का पूछा गया क्वेश्चन है। चलो जी, थर्मोडायनेमिक्स के इस क्वेश्चन को हम लोग पढ़ते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है? The rate of loss of heat of a body as per Newton cooling law. जी हाँ, न्यूटन न्यूटन कूलिंग लॉ ने क्या दिया था? न्यूटन कूलिंग लॉ ने दिया था rate of loss of heat. तो बच्चा वो क्या है वो आपको मुझे बताना है। वो आप लोगों का डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है बॉडी टेम्परेचर के साथ, इनवर्सली प्रोपोर्शनल होता है बॉडी टेम्परेचर के साथ, या equal to the difference of body temperature. जी हाँ बच्चा, ये आपको बताना है rate of loss of heat, जिसको हम क्या बोलते हैं न्यूटन सेकंड लॉ, ये किसके बराबर होता है? तो मेरे बच्चा ये था आपके माइनस डी क्यू अपॉन में डी टी के बराबर। जी हाँ, ये था आपका माइनस डी क्यू अपॉन में डी टी के बराबर। अब बताओ जी ये क्या डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है? जी हाँ, ये किसके डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, जल्दी से मुझे बताइए। मैंने आपको इतना बता दिया कि ये जो है माइनस डी क्यू अपॉन में डी टी के के साथ है। तो बच्चा ये क्या होता है? ये डायरेक्टली प्रोपोर्शनल किस चीज के होता है बच्चा? ये माइनस डी क्यू अपॉन में डी टी क्या है? ये है आपका डिफरेंस इन बॉडी टेम्परेचर। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। तो आप लोग खुद से एनालाइज कर लो कि बच्चा आपके सीएपीएफ में इलेवेंथ चैप्टर इलेवेंथ का भी क्वेश्चन आएगा, ट्वेल्थ का भी आएगा और नाइन्थ टेंथ के भी पाए जाएंगे। ये बहुत ही प्यारा क्वेश्चन है, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका कहाँ से आया है? ये क्वेश्चन आपका क्लास टेंथ लेवल का पूछा गया क्वेश्चन है। ये क्लास ट्वेल्थ टेंथ लेवल का पूछा गया क्वेश्चन है। What is the magnetic field? जी आपको क्या बताना है? मैग्नेटिक फील्ड बतानी है एक पॉइंट पे जो कि ओपन स्पेस में रखा है एक टोरोइड के अंदर, ठीक है। जहां एक टोरोइड के अंदर आपका क्या बताना है, एक पॉइंट पे मैग्नेटिक फील्ड बतानी है। तो वो जीरो होएगी, वो वन होएगी, वो करंट पे डिपेंड करेगी या वो नंबर ऑफ टर्न्स पे डिपेंड करेगी। जी हाँ, एक टोरोइड के अंदर आपको क्या बताना है, एक टोरोइड के अंदर आपको मैग्नेटिक फील्ड बतानी है बच्चा एक पॉइंट के ऊपर, और वो पॉइंट टोरोइड के अंदर बिल्कुल फ्री स्पेस पे रखा है। तो बच्चा अगर टोरोइड के अंदर कोई पॉइंट फ्री स्पेस पे होता है तो वहां पे मैग्नेटिक फील्ड हमेशा क्या पाई जाती है, जीरो पाई जाती है। I repeat, वहां पे मैग्नेटिक फील्ड जीरो पाई जाती है। बच्चे कह रहे हैं कि मैम जो कॉमर्स स्ट्रीम के हैं वो कैसे करेंगे, तो मेरे बच्चा दो से दो से ढाई लेसन है इलेवंथ क्लास के, दो से ढाई लेसन है आपके ट्वेल्थ क्लास के, लगभग पांच लेसन आपके सीएपीएफ के एग्जामिनेशन में आपके इलेवंथ ट्वेल्थ लेवल के हैं। वो लेवल इतना हाई भी नहीं है, लेकिन अगर आप देखो बच्चा क्या है कि जब हम कॉमर्स लेते हैं ना तो उस टाइम हम लोग मैच्योर नहीं होते, हमारी उम्र होती है तेरह चौदह साल की, हम टेंथ पास करके जाते हैं तो हमें डर लगता है कि हम साइंस नहीं पढ़ पाएंगे। लेकिन जब आप बीस बीस बाईस साल की एज में CAPF की तैयारी करोगे तो यहाँ पे क्या है, अब आपका दिमाग मैच्योर हो चुका है, अब आपको कॉन्सेप्ट समझने में क्या हो जाएगी, आसानी हो जाएगी। तो अब मैं बोलूँ बच्चा थर्मोडायनेमिक्स मतलब क्या होता है, थर्म मतलब क्या होता है, आपका हीट होता है, डायनामिक मतलब क्या होता है, मोशन। हीट के मोशन को बोलते हैं थर्मोडायनेमिक्स। तो आपको ये चीज इजीली समझ में आ पाएंगी। तो पांच लेसन ऐसे हैं जो इलेवंथ और ट्वेल्थ के आपको पढ़ने पड़ेंगे और पेड क्लास में मैं ये लेसन बिल्कुल बाकायदा करवाऊंगी, तो आप लोग अच्छे से पढ़ सकते हैं। आपको पैनिक नहीं होना कि नहीं मैम हम कैसे पढ़ पाएंगे, हम तो कॉमर्स वाले हैं, हम तो आर्ट्स वाले हैं। बहुत ही सिंपल लेसन ऐसे हैं जो आप लोगों को पढ़ने हैं। टोटल पांच लेसन ऐसे जो इलेवंथ ट्वेल्थ से पढ़ने हैं। अब ये क्वेश्चन कहाँ से आया, ये क्वेश्चन टेंथ क्लास के लेवल से आया है। How many groups of P block element are there in periodic table? Periodic table के अंदर टोटल कितने ग्रुप्स पाए जाते हैं? जी हाँ, अगर हम बात करें पीरियोडिक टेबल की तो ग्रुप थर्टीन से लेके ग्रुप एटीन तक किसमें होते हैं, पी ब्लॉक एलिमेंट्स होते हैं। पी ब्लॉक एलिमेंट्स जो होते हैं बच्चा, इनके अंदर आपके बेसिकली नॉन मेटल्स पाए जाते हैं, ठीक है, और क्या पाए जाते हैं, मेटलॉइड्स। पी ब्लॉक जो होता है वो मेटलॉइड्स के लिए और नॉन मेटल्स के लिए बहुत फेमस होता है। अब आप अगर अठारह अगर आप तेरह से अठारह को जोड़ दे, जी हाँ, अगर आप तेरह से अठारह को जोड़ दे तो नंबर कितनी बनेंगे, जल्दी से बताइए बच्चा। ऐसी क्वेश्चन आ जाएगा एस ब्लॉक, तो एस ब्लॉक में कितने होते हैं बच्चा, दो ग्रुप पाए जाते हैं। पी ब्लॉक के अंदर कितने पाए जाते हैं, छह ग्रुप पाए जाते हैं। कितने पाए जाएंगे, छह ग्रुप पाए जाएंगे। तो राइट आंसर क्या जाएगा, ऑप्शन नंबर बी जाएगा। तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, तो कितने हो गए बच्चा, तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह, तो बच्चा छह ग्रुप नहीं हो गए। मैंने सामने ही लिख दिया, उसके बाद भी आप लोग क्या कर गए, गलत कर गए, क्योंकि आप लोग साइंस से डरते हैं, आप लोग डरते हैं कि नहीं मैं नहीं कर पाऊंगा। लेकिन बच्चा मैं एक वादा कर रही हूँ, अगर आप रेगुलर पढ़ेंगे तो आप साइंस से कभी नहीं डरेंगे। बच्चा साइंस में बहुत ही सिंपल ट्रिक है, एक बार याद करना है, लाइफ भर नहीं भूल पाओगे। आगे देखो क्वेश्चन क्या कहता है, Which of the following electromagnetic waves are produced during radio decay of the nucleus? मेरे बच्चा क्या होता है, रेडियो एक्टिविटी से क्वेश्चन आया है। अब रेडियो एक्टिविटी क्या है, रेडियो एक्टिविटी भी क्लास ट्वेल्थ की कॉन्सेप्ट है, लेकिन इतना सिंपल चैप्टर है कि पढ़ने में बहुत ज्यादा मजा आता है। रेडियो एक्टिविटी क्या होता है, एक अनस्टेबल न्यूक्लियस जब अपने आप को स्टेबल न्यूक्लियस के अंदर तोड़ता है तो उसमें से कुछ रेज निकलती है जो कि इनविजिबल होती है, वो होती है alpha beta and gamma rays. ठीक है, तो बच्चा यहाँ पे क्या पूछा है कि रेडियो एक्टिविटी प्रोसेस में कौन सी रेज निकलती है, या तो अल्फा निकलेगी, गामा निकलेगी, बीटा निकलेगी। ऑप्शन में क्या दे रखा है, क्या अल्फा है? नहीं। क्या बीटा है? नहीं, लेकिन गामा दे रखी है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, गामा रे हो जाएगा। तो बच्चा कॉन्सेप्ट बिल्कुल सिंपल है और हर बार रिपीटेड कॉन्सेप्ट आती है, बस ये है कि आप लोग पैनिक हो जाते हैं, आपको लगता है कि आपके अंदर कॉन्फिडेंस ही नहीं है कि हम लोग पढ़ पाएंगे। लेकिन मेरे बच्चा मैं आपको वादा दिला रही हूँ, एक यकीन दिला रही हूँ कि रेगुलर अगर आप मेरे से पढ़ोगे तो आप बिल्कुल इन क्वेश्चंस को प्रैक्टिस कर पाओगे। ठीक है मैम, बड़े हार्ड टॉपिक लग रहे हैं नाइन्थ टेंथ के भी, पढ़े सब होंगे। जी हाँ, यही तो मैं कह रही हूँ कि साइंस आपने पढ़ी है, टेंथ तक की साइंस आप सबने पढ़ी है, लेकिन आप लोग ना भूल गए हैं और उसी भूली हुई चीज को रिवाइज कराने के लिए आज मैं CAPF के PYQ लेके आई हूँ। एक बार सब लोग यहाँ पे कमेंट करो सबसे पहले कि आप मुझे कौन से स्टेट से लाइव देख रहे हैं। जैसे मैं इस टाइम गुरुग्राम से लाइव हूँ, तो आप लोग मुझे कौन से स्टेट से लाइव देख रहे हैं पहले तो मुझे ये बताओ। बच्चा when a unstable nuclei When a unstable nuclei disin-, disintegrate into a stable nuclei, this process is known as radioactivity, and is in this phenomena some invisible rays will emit that are known as radioactive rays that are alpha, beta and gamma. ठीक है मैम, सुबह वाली क्लास की पीडीएफ नहीं मिली, अभी अपलोड करूंगी बच्चा, ये क्लास लेके अभी अपलोड करूंगी बच्चा। I will upload both of PDF today after my this session. ठीक है, Karnataka, Jharkhand, I love you ma'am, oh my god. Uttarakhand, चलो जी बहुत बढ़िया। I am from right now, I am take, I am live from Gurugram. Next question बहुत सिंपल क्लास टेंथ लेवल का क्वेश्चन है, what do we call the cell. बच्चा देखो ये क्वेश्चन बहुत सिंपल है, लेकिन एग्जामिनर ने आपको क्वेश्चन थोड़ा सा ट्रिकी करके दे दिया। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, what do we call cell that convert potential energy from a fuel to electricity. बच्चा पोटेंशियल एनर्जी का कन्वर्जन इलेक्ट्रिसिटी में जब हम करते हैं तो उस सेल को हम क्या बोलते हैं, fuel cell, dry cell, galvanic cell या इलेक्ट्रोलाइटिक सेल। बहुत सिंपल क्वेश्चन है, एग्जामिनर ने जानबूझ के आपको यहाँ पे मिसगाइड करने के लिए क्वेश्चन को बड़ा चौड़ा करके दिया है। Come on guys, give the right answer. Cuttack, Chhattisgarh, West Bengal, UP, Surat, Karnataka, Chhattisgarh, Jammu से भी आ चुके हैं। ओ माय गॉड, चलो जी। सो मेरे बच्चा आप लोगों का सबका वेलकम है हमारे प्लेटफॉर्म पे। जो बच्चे आज नए आए हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो, मेरी क्लास को बच्चा लाइक एंड शेयर भी कर दो। मेरा regular time Monday to Friday होता है दोपहर को 12 बजे, जहां मैं आपको CAPF की complete science, biology, chemistry, physics और एनवायरमेंटल साइंस प्रैक्टिस कराती हूँ। ठीक है, तो बच्चा मिलते रहिए। और अभी के लिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या जाएगा? अभी के लिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या जाएगा? Fuel cell. फ्यूल सेल के अंदर फ्यूल होता है, वो फ्यूल पोटेंशियल पॉइंट पे होता है और फ्यूल की पोटेंशियल एनर्जी ही कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल एनर्जी के अंदर। तो right answer will be the fuel cell. Right answer will be the fuel cell. Done, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, बहुत प्यारा question, again this is the question from 10th class physics. जी हाँ, 10th क्लास इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से क्वेश्चन है। What is rectifier used for? बच्चा हमेशा हम कहते हैं कि रेक्टिफायर जो होता है वो किसको किसमें कन्वर्ट करता है। ठीक है, यहाँ पे क्या पूछा गया है? यहाँ पे पूछा गया है रेक्टिफायर का यूज क्यों करते हैं। आंसर वही है, आंसर वही है, बस एग्जामिनर ने क्वेश्चन को थोड़ा सा घुमा दिया है। ठीक है, आंसर वही है, रेक्टिफायर कौन से करंट को किस करंट में कन्वर्ट करता है, यही आंसर मुझे आप लोगों को देना है। बोलो जी। बच्चा कौशिक जी, ऐसा है कि जब आप मेरे से पेड क्लास में पढ़ेंगे तो वहां पे आपका एक चैप्टर आएगा इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री के अंदर आपको सारे चैप्टर्स कराए जाएंगे। इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में आप सारे सेल पढ़ते हैं, गैल्वेनिक सेल, लेकलेंजे सेल, ये सब पढ़ते हैं। Guys, rectifier is a device that always used to convert alternate current और alternate voltage into direct current और डायरेक्ट वोल्टेज। जी हाँ बच्चा, अगर रेक्टिफायर की ही बात करेंगे तो रेक्टिफायर एक ऐसा डिवाइस है जो क्या करता है, जो हमेशा एसी के करंट को, जो हमेशा एसी के करंट को या एसी वोल्टेज को, जी हाँ, जो हमेशा एसी वोल्टेज को या एसी करंट को डीसी करंट और डीसी वोल्टेज के अंदर कन्वर्ट करता है। जी हाँ, डीसी वोल्टेज और डीसी करंट के अंदर क्या करता है, कन्वर्ट करता है। तो बच्चा this is the rectifier, this is the rectifier. ठीक है बच्चा, हम पावर, पावर की सिग्नल को इंक्रीज करने के लिए एम्पलीफायर का यूज करते हैं। We use amplifier for increasing the power of signal. ठीक है, we for decreasing voltage we use transformer. जी हाँ, हम लोग ट्रांसफॉर्मर का यूज करते हैं। बच्चा डायरेक्ट करंट को एसी में कन्वर्ट करने के लिए हम किसका यूज करते हैं? यहाँ पे हम लोग यूज कर सकते हैं इन्वर्टर्स का। किसका यूज कर सकते हैं? यहाँ पे हम लोग इन्वर्टर्स का यूज कर सकते हैं। So this is a very simple question बच्चा, बिल्कुल भी ट्रिकी नहीं था। Next question arise from the class 10th। Oh my god, next question again arise from class 10th of physics, that is What are the majority charge carriers in P type semiconductors? Guys बच्चा हमारे पास दो टाइप के सेमीकंडक्टर्स होते हैं, N type and P type. P type में मेजोरिटी चार्ज कैरियर्स क्या होते हैं अगर आप ये मुझे बता देंगे तो एन टाइप का तो मैं आपको बता ही दूंगी। दो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? बिल्कुल जी मैम, CAPF के लिए साइंस के लिए अच्छा बुक बता दो मेरे बच्चा। एनसीईआरटी से बेस्ट सोर्स और कुछ भी नहीं है CAPF के लिए। और जो मैं आपको हैंड रिटन नोट्स पढ़ाती हूँ पेड क्लास में, वहां से आप कवर करेंगे, आपका CAPF की साइंस के सारे क्वेश्चन कवर हो जाएंगे। या फिर आप लोग बेस्ट से बेस्ट मैं आपको एक बुक सजेस्ट करूंगी जहां से आप CAPF के लास्ट पीवाईक्यू प्रैक्टिस कर सकते हैं। इसके अलावा अलग से आपको दस बारह बुक खरीदने की कोई भी नीड नहीं है, ठीक है। देव भूल गया मैम, चलो जी मैं बताती हूँ। पी टाइप के अंदर होल्स पाए जाते हैं और एन टाइप के अंदर इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। जी हाँ, एन टाइप सेमीकंडक्टर्स के अंदर इलेक्ट्रॉन्स पाए जाते हैं एंड पी टाइप के अंदर क्या होते हैं, होल्स होते हैं। अब आपको बिल्कुल भी नहीं भूलना, जी हाँ ये बिल्कुल भी नहीं भूलना, सेमीकंडक्टर्स जो होते हैं they lies between the category of conductors and insulators. Semiconductors जो होते हैं जब इन पे आप टेम्परेचर अप्लाई करते हैं, जी हाँ सेमीकंडक्टर्स जो होते हैं, जितने भी सेमीकंडक्टर्स होते हैं इनकी क्या खासियत होती है, now let's have a look. Semiconductor जो होते हैं बच्चा, they are insulator at room temperature. जी हाँ, अगर रूम टेम्परेचर है बच्चा, रूम टेम्परेचर यानी कि 20 डिग्री सेल्सियस वाले टेम्परेचर पे ये क्या होते हैं, ये आपके इंसुलेटर्स होते हैं। लेकिन वही सेमीकंडक्टर्स क्या करेंगे, दे बिहेव लाइक कंडक्टर। जी हाँ, at what condition, when temperature will increase, जब हम टेम्परेचर को इंक्रीज करेंगे at that time they will behave like conductor. तो this is the difference between insulators and conductor की इंसुलेटर की तरह बिहेव करते हैं रूम टेम्परेचर पे, while increasing the temperature they will behave like conductor. अगला क्वेश्चन, वो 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 बहुत प्यारा क्वेश्चन टेंथ क्लास केमिस्ट्री से अगेन। तो आप लोग देख रहे हैं कि टेंथ क्लास के क्वेश्चन ज्यादा इलेवेंथ ट्वेल्थ के कम है, लेकिन कुछ चैप्टर है जो हमें पढ़ने पड़ेंगे, तो पैनिक बिल्कुल भी नहीं ना, no need to panic guys. अब देखते हैं राइट आंसर क्या जाएगा। चलो जी माय डियर, अब हम देखते हैं राइट आंसर क्या जाएगा। Which of this is not an allotropic form of carbon, इनमें से कोई कार्बन का एलोट्रोप नहीं है। वो क्या है जो कार्बन का एलोट्रोप नहीं है? जुंजा जी मैंने बिल्कुल सही बताया है, अब आपको गलत लग रहा है तो बच्चा आप मुझे सही बता दो, मैंने बिल्कुल सही बताया है, ठीक है। चलो जी मैम यह उत्तर आप गलत बता रहे हो बच्चा, मैंने बिल्कुल सही बताया है, ठीक है। पी टाइप में होल्स होते हैं, एन टाइप में इलेक्ट्रॉन्स होते हैं।
मेरे बच्चा diamond, fullerene, graphite, these all are the allotropes of carbon. Diamond and graphite जो है बच्चा ये नेचुरल एलोट्रोप्स हैं और फुलरीन जो है ये मैन मेड है। फुलरीन क्या है? मैन मेड है। इसी फुलरीन को हम क्या बोलते हैं? सी सिक्सटी बोलते हैं, या फिर बच्चा इसी को हम क्या बोलते हैं? इसी को हम बोलते हैं बकी बॉल। इसी को हम क्या बोलते हैं मेरे बच्चा? इसी को हम लोग बोलते हैं बकी बॉल। तो ये तीनों ही तो आपके कार्बन के एलोट्रोप हो गए। तो यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा? नन ऑफ दीज जाएगा। यहाँ पे राइट आंसर क्या जाएगा? नन ऑफ दीज जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। ओ माय गॉड बच्चा, again this question come from class tenth. ठीक है, क्लास टेंथ का जो कार्बन कंपाउंड चैप्टर है वहां से पूछा गया क्वेश्चन है। क्लास टेंथ केमिस्ट्री का क्वेश्चन है। What we, what can we call carbon atom present in a methane? Methane के अंदर जो कार्बन एटम पाया जाएगा उसको हम क्या कहेंगे? मैम आपको चैप्टर्स के नाम कैसे पता है? इसी को एक्सपीरियंस बोलते हैं कि बकायदा क्वेश्चन देखते ही बता दूंगी कि ये क्लास टेंथ का है, नाइन्थ का है, ट्वेल्थ का है या इलेवेंथ का है। बच्चा एक्सपीरियंस इसी को कहते हैं। तभी कह रही हूँ कि अगर रेगुलर सेशन पढ़ लोगे तो मेरे बच्चा आप अपने ही एग्जाम को क्लियर कर लोगे। इसमें देखो मेरा फायदा नहीं है, फायदा सिर्फ और सिर्फ किसका जाएगा मेरे बच्चा? आपका जाएगा। ठीक है, चलो जी मेरे बच्चा अब आप मुझे बताएंगे सबसे पहले मीथेन। अगर हम मीथेन की बात करें तो मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? सी एच फोर होता है। मीथेन का फॉर्मूला क्या होता है? The formula of methane is C H four. तो मीथेन के अंदर जो आपके कार्बन पाए जाते हैं वो कैसे होते हैं मुझे बताइए बच्चा। बच्चा मीथेन के अंदर एक ही कार्बन पाया गया है, मीथेन के अंदर एक ही कार्बन पाया गया है और उसके साथ क्या होते हैं, चारों दिशाओं में हाइड्रोजन अटैच होता है। तो मीथेन में एक ही कार्बन पाया जाएगा। When there lies a single carbon, that carbon will be considered as the primary carbon atom. When there is two carbon, they will be secondary carbon. तो मीथेन के अंदर single single primary carbon atom पाया जाता है। So right answer will be the option number A and बहुत बच्चों के राइट आंसर आए हैं। अगला क्वेश्चन बच्चा देखते हैं क्या जाएगा। Which of the following compound used to isolate potassium metal for first time? This question again come from the class 10th level. Class 10th level का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है मेरे बच्चा कि आप कौन से कंबाइन, कौन से कंपाउंड का यूज करेंगे आइसोलेट करने के लिए पोटेशियम मेटल को। जी हाँ, पहली बार पोटेशियम धातु को आइसोलेट करने के लिए कौन से कंपाउंड का यूज करेंगे? पोटेशियम ऑक्साइड का यूज करेंगे, ठीक है, पोटेशियम पेरोक्साइड का, हाइड्रोक्साइड का या पोटेशियम सुपर ऑक्साइड का यूज करेंगे। बताइए जी।
बच्चा यहाँ पे आप इलेक्ट्रोलाइसिस का यूज करेंगे। क्या करेंगे? इलेक्ट्रोलाइसिस का यूज करेंगे। तो मेरे बच्चा सबसे पहली बात, पोटेशियम को यहाँ से बाहर निकालने के लिए आप लोग इलेक्ट्रोलाइसिस का यूज करेंगे। किसका यूज करेंगे? इलेक्ट्रोलाइसिस का यूज करेंगे। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, जी हाँ मेरे बच्चा, potassium hydroxide that is KOH, ठीक है। KOH से हम क्या निकालेंगे? पोटेशियम को अलग करेंगे। ये प्रोसेस हम्फ्री डेवी ने दिया था 1807 में। जी हाँ, 1807 में हम्फ्री, हम्फ्री डेवी ने इलेक्ट्रोलाइसिस किया था सबसे पहले। और बच्चा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के इलेक्ट्रोलाइसिस से पोटेशियम मेटल को आइसोलेट किया था, यानी कि अलग किया गया था, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, अगला question again from class 10th chemistry. जी हाँ, क्लास चैप्टर 10th, यानी कि बच्चा क्लास 10th केमिस्ट्री का ये अगला क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है इंसानों द्वारा सबसे पहले यूज किया गया मेटल कौन सा था? जब इंसानों ने विकास करना स्टार्ट किया, जब आपके ह्यूमन बींग्स ने डेवलप करना स्टार्ट किया, तो सबसे पहले कौन से मेटल का यूज किया था? गोल्ड का, कॉपर का, सिल्वर का या आयरन का? बहुत प्यारा क्वेश्चन है, दीजिए बच्चा राइट आंसर क्या आ जाएगा। सबसे पहले कौन से मेटल को स्टार्ट करना क्या था बच्चा? मिडिल ईस्ट में। जी हाँ, बहुत बढ़िया। सबसे पहला मेटल जो खोजा गया था वो कौन सा था? रिसर्चर्स द्वारा, रिसर्चर्स द्वारा 6000 साल पहले, जी हाँ 6000 साल पहले जो मेटल खोजा गया था मिडिल ईस्ट में वो कौन सा था? मिडिल ईस्ट में जो मेटल खोजा गया था वो कौन सा था 6000 साल पहले? वो था आपका कॉपर, आयरन नहीं था। सबसे पहले कॉपर का कॉपर पाया गया। सबसे पहले क्या पाया गया था? कॉपर। और कॉपर एक कॉइनेज मेटल है। जी हाँ, कॉपर एक कॉइनेज मेटल है, क्योंकि हड़प्पा सिविलाइजेशन के अंदर क्या आते हैं, भारत की पहले सिविलाइजेशन थी और इसी के अंदर आपको तांबे के सिक्के मिले थे, है ना। तो मेरे बच्चा कहीं ना कहीं साइंस भी हिस्ट्री से रिलेट कर जाती है। अगला क्वेश्चन क्या कहता है? अगला क्वेश्चन आ चुका है क्लास 10th लेवल का। जी हाँ, अगला क्वेश्चन भी क्लास 10th लेवल का है। तो आप लोग देख रहे हैं कि 10th क्लास के लेवल के क्वेश्चंस बहुत ज्यादा आए हुए हैं और आपको 10th क्लास पे बहुत ज्यादा फोकस करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं क्या ये क्वेश्चन कहाँ से आया है? ये क्वेश्चन चैप्टर पीरियोडिक टेबल से आया है। जी हाँ, this question comes from chapter periodic table, that is classification of element, class 10th का ये टॉपिक है, ठीक है। चलो जी आगे पढ़ते हैं। Which of the following correct configuration of krypton whose atomic number is 36। बच्चे, मेरे बच्चा आपको क्रिप्टॉन का क्या बताना है?
इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बतानी है। एटॉमिक नंबर कितना दे रखा है? 36 दे रखा है। It is a noble gas. जी हाँ, ये क्या है मेरे बच्चा? यह नोबल गैस है, ठीक है। और आपको पता है कि हमेशा के एल एम एन में इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फिल करते हैं, ठीक है बच्चा। 2 8 18, अगर आप यहाँ तक देखें 2 8 18 तक, तो कितना हो गया मेरे बच्चा? यहाँ पर कितनी चीज हो चुकी है भाई, आप हिसाब लगा के देखो मैम। यहाँ पे अब सिर्फ 8 ही हमारे पास क्या बचे इलेक्ट्रॉन, तो 8 जो है वो यहाँ पे फिल कर देंगे, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा आपका option number B. Right answer क्या हो जाएगा मेरे बच्चा? राइट आंसर हो जाएगा आपका ऑप्शन नंबर बी। डन, चले आगे, बहुत बढ़िया। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन के ऊपर क्वेश्चन आया है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। वाओ, अगला क्वेश्चन क्लास नाइन्थ के ऊपर आ गया है। अगला क्वेश्चन किसके ऊपर आ गया है? क्लास नाइन्थ के ऊपर। बच्चा बायोलॉजी की वह ब्रांच जिसमें हम माइक्रो ऑर्गेनिजम्स की स्टडी करते हैं, इसको हम क्या बोलते हैं? माइक्रो ऑर्गेनिज्म जिसको हम माइक्रोस्कोप से देख सकते हैं। Give me the right answer, क्या बोलते हैं जिसमें हम माइक्रोस्कोपिक ऑर्गेनिजम्स की स्टडी करते हैं? राइट आंसर क्या आ जाएगा जल्दी से बताइए। मैम यू यूपीएससी सीएपीएफ में नेगेटिव मार्किंग हो कितने की होती है? चलो ठीक है, मैं बता दूंगी लास्ट में, पहले क्वेश्चंस के आंसर दे लो। अभी मेरा पूरा फोकस जो है बच्चा वो कहाँ पे है? अभी क्वेश्चंस को कराने में है, ठीक है। उसके बाद मैं नेगेटिव मार्किंग का भी आपको इलेबोरेशन दे दूंगी, ठीक है। चलो जी, बोलो जल्दी से राइट आंसर क्या आ जाएगा मेरे बच्चा? बोलो बोलो राइट आंसर क्या आ जाएगा? और एक बच्चे ने कहा है मैम नेगेटिव मार्किंग तो बच्चा वन बाय थर्ड की होती है, वन बाय थर्ड, जी हाँ, एक रॉन्ग क्वेश्चन पे, एक रॉन्ग क्वेश्चन पे एक तिहाई मार्क्स कट जाते हैं, ठीक है। अगर आपको जानना है कि मैम नेगेटिव मार्किंग कितनी होती है, तो एक रॉन्ग क्वेश्चन पे एक बाय तिहाई मार्क्स कट जाते हैं, ठीक है। Next question, right answer will be microbiology. Cell की स्टडी को क्या बोलते हैं? साइटोलॉजी बोलते हैं। स्पर्म की स्टडी को स्पर्मोलॉजी बोलते हैं। और टैक्सोनॉमी क्या होता है? क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। जी हाँ, ऑर्गेनिज्म की क्लासिफिकेशन को हम क्या बोलते हैं? टैक्सोनॉमी, जिसमें हम क्या पढ़ते हैं? प्लांट किंगडम, एनिमल किंगडम पढ़ते हैं, right, exactly right. Next question देखते हैं, अगला क्वेश्चन क्या है मेरे बच्चा? अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या जाएगा। बिल्कुल बिल्कुल जी, अगला क्वेश्चन कहता है which characters are not typical to class Mammalia. Oh my god, अभी मैंने एनिमल किंगडम की बात करी थी, अब बच्चा क्लास नाइन से क्वेश्चन आ गया। क्लास नाइन से क्वेश्चन आ चुका है एनिमल किंगडम के ऊपर। दो जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? क्लास मैमिलिया जो होती है ये सबसे डेवलप्ड क्लास है। जी हाँ, क्लास मैमिलिया जो है, जो हम मैमल्स है, यह सबसे विकसित क्लास होती है मेरे बच्चा। इनमें मैमल्स का कौन सा चीज नहीं पाई, मतलब मैमल्स में इनमें से क्या कैरेक्टर नहीं पाया जाता आपको बताना है। जी हाँ, मैमल्स में क्या कैरेक्टर नहीं पाया जाता आपको मुझे ये बताना है। बोलिए जी राइट आंसर क्या जाएगा?
बोलिए बोलिए राइट आंसर क्या जाएगा? बोलो बच्चे जल्दी से, राइट आंसर क्या जाएगा? मेरे बच्चा मैमल्स में अगर हम बात करें तो 12 जोड़े होते हैं। क्रेनियल नर्व के कितने होते हैं? 12 जोड़े होते हैं, 10 नहीं होते। राइट आंसर क्या जाएगा? Option number D. बाकी सब बिल्कुल सही है कि हमारे 7 सर्वाइकल वर्टिब्रेट्स होते हैं, हम सांस लंग्स से लेते हैं, हमारे दांत थीकोडेंट कंडीशन में पाए जाते हैं, ठीक है बिल्कुल जी। और बच्चा 10 पेयर की जगह 12 पेयर, तो राइट आंसर क्या जाएगा? 12 पेयर जाएगा। अगला क्वेश्चन किसके ऊपर आ चुका है? अगला क्वेश्चन भी क्लास टेंथ के ऊपर आया है। अगला क्वेश्चन भी क्लास टेंथ के ऊपर, अच्छा क्लास नाइन्थ के ऊपर आया है। ये भी एनिमल किंगडम का पूछा गया क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन भी एनिमल किंगडम का पूछा गया क्वेश्चन है। क्वेश्चन क्या कहता है? Which of the following is the major osmoregulation organ in the fish. Fish के अंदर जो पानी का रेगुलेशन होता है, जी हाँ, फिश के अंदर जो पानी का रेगुलेशन होता है वो कौन करता है? गिल्स करता है, किडनी करती है, लीवर करता है या स्टमक करता है? ओस्मो रेगुलेशन मतलब क्या होता है? नमक और पानी का बॉडी में बैलेंसिंग। तो क्या लिखेंगे? ओस्मो रेगुलेशन मतलब क्या होता है? Balancing of, balancing of salt and water, balancing of salt and water in body. जी हाँ, नमक और पानी की बैलेंसिंग जब बॉडी के अंदर होती है, इस प्रोसेस को बोलते हैं ओस्मो रेगुलेशन। आपने सुना तो होगा ओस्मो रेगुलेशन मतलब क्या होता है। ओस्मो रेगुलेशन के अंदर बॉडी में पानी और नमक की बैलेंसिंग होती है। तो मेरे बच्चा मछलियों के अंदर ओस्मो रेगुलेशन कौन करता है? किडनी करती है। कौन करता है? किडनी। किडनी का काम होता है हमेशा से ओस्मो रेगुलेशन कराना। गिल्स का काम क्या होता है बच्चा? आपको होता है ब्रीदिंग करना। क्या होता है? ब्रीदिंग करना, सांस लेना, हवा छोड़ने के लिए ये लोग गिल्स का यूज करते हैं। बट मछलियों के अंदर किडनी पाई जाती है। तो बच्चा किडनी जो होती है वो ओस्मो रेगुलेशन करती है। And the process of balancing salt and water in a body, this process is known as osmoregulation. जिन बच्चों को ओस्मो रेगुलेशन का मीनिंग नहीं पता था, आज मैंने उनको ओस्मो रेगुलेशन का मीनिंग भी समझा दिया है। What is the function of Meissner corpuscles present in the papillary region? Oh my god, this question comes from the class 10th chapter food and nutrition. This question, this question is the part of human digestive system. I repeat, this question is the part of human digestive system. और जो पेपिलरी होती है ये इंसान की जीभ के अंदर पाई जाती है। अच्छा, पहले मुझे क्वेश्चन का आंसर दो। अगर हम बात करेंगे जीभ की, तो जीभ किसकी ज्यादा लंबी होती है, मेल की या फीमेल की? Who has longer tongue, male और female? Come on guys, give me the right answer. लंबी जीभ किसकी पाई जाती है, मेल की या फीमेल की?
मुझे पता है कि बॉयज बोलेंगे मैम महिलाओं की जीभ ज्यादा लंबी पाई जाती है, नहीं, महिलाओं की जीभ होती है 7.8 सेंटीमीटर की। वहीं यहाँ पे क्या लिखेंगे, 8.5 सेंटीमीटर की जीभ पाई जाती है पुरुषों की। तो मेरे बच्चा मेल्स की जीभ ज्यादा लंबी होती है एज कंपेयर टू फीमेल, बहुत ही इंपॉर्टेंट बात। और हमारी जीभ में टेस्टिंग बड पाई जाती है, हमारी जीभ में जो टेस्टिंग बड पाई जाती है इसी टेस्टिंग बड को पेपिलरी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? पेपिलरी बोलते हैं। अब पेपिलरी के अंदर मेसाइनर कॉर्प्यूसेल्स पाए जाते हैं, इनका फंक्शन क्या होता है आपको बताना है। जी हाँ, मेसाइ पेपिलरी रीजन के अंदर जो मेसाइनर पाए जाते हैं इनका रीजन क्या होता है? पेन कराना, sensation of cooling, sensation of warm या फिर टच सेंसेशन करना। ठीक है, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। बताओ जी, यहाँ पे नर्व्स भी पाई जाती है, यानी कि जो हमारे न्यूरॉन है वो इस कंडीशन पे पाए जाते हैं। मेसाइनर कॉर्प्यूसेल्स के एंडिंग रीजन पे नर्व्स पाई जाती है। जीभ में कुछ आया, आ टच हुआ, खट्टा मीठा, तो बच्चा ये टच सेंसेशन कराती है जीभ में और टेस्ट को बताती है। टच सेंसेशन करा के टेस्ट की इनहेंसिंग कराती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन क्या है मेरे बच्चा? Bioethanol is denaturated alcohol. Again class tenth, class tenth का क्वेश्चन है, कार्बन कंपाउंड से, कार्बन कंपाउंड से ही क्वेश्चन आया हुआ है। बायोइथेनॉल का डीनेचुरेशन होता है। Bioethanol is denaturated alcohol that is also called, बच्चा इसको हम और क्या बोल सकते हैं आपको मुझे बताना है। ठीक है बच्चा, बायोइथेनॉल का जब डीनेचुरेशन होता है, ठीक है, तो मेरे बच्चा इसको हम क्या बोलते हैं? Ethylene, methylene spirited, ethylene glycol या फिर मिथाइलिन। बोले जी बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? बच्चा यह एक प्रकार का लिक्विड है जो अल्कोहल से बनाया जाता है। जी हाँ, और इसको बेसिकली हम क्या बोलते हैं, इसको बेसिकली हम लोग क्या बोलते हैं बच्चा, इसको बोलते हैं मिथाइलेटेड स्पिरिट। और जब मैंने पेड कोर्स पढ़ाया था तो बकायदा मैंने पेड कोर्स में ये नाम लिखवाए थे कि बायो इथेनॉल को हम क्या कहते हैं, कैसे बनते हैं। लेकिन क्या है कि बच्चे ना ध्यान नहीं देते, सोचते कि इतना डीप कौन पढ़ेगा, और ज्यादा डीप नहीं है, क्लास टेंथ की कॉन्सेप्ट आई है, आप लोग देख सकते हैं क्लास टेंथ की कॉन्सेप्ट ही आई है। नहीं बच्चा, बायो इथेनॉल से है बच्चा, इथ, इथा, इथाइलिन ग्लाइकोल नहीं बनेगा, इसे मिथाइलेटेड स्पिरिट कहते हैं। क्या कहते हैं मेरे बच्चा, इसे हम लोग मिथाइलिन मिथाइलेटेड स्पिरिट कहते हैं। ठीक है जी हाँ बच्चा, चलो अगला क्वेश्चन देखते हैं क्या आ जाएगा। अगला क्वेश्चन एनवायरमेंटल साइंस का आ गया। किसका आ गया? एनवायरमेंटल साइंस का आ गया। ये बायोलॉजी से आया क्वेश्चन है और ये क्लास टेंथ का क्वेश्चन है। क्वेश्चन कहता है biodegradable waste that can usually be converted into useful substance by the help of.
बायोडिग्रेडेबल वेस्ट जो होते हैं वो रिसाइकलेबल होते हैं, तो उनको हम जब रिसाइकल करते हैं तो किसकी हेल्प से करते हैं? बैक्टीरिया की हेल्प से, वायरस की हेल्प से, न्यूक्लियर प्रोटीन की हेल्प से या रेडियो एक्टिव सब्सटेंस की हेल्प से? बोलिए बच्चा, बायोडिग्रेडेबल को क्या? Deepak Singh good morning dear ma'am, good morning. बच्चा, how we recycle biodegradable waste, how biodegradable waste are be renewable. Come on guys, like and share. 70 like आज मेरे होने चाहिए। Right answer will be the bacteria. एक बात बताओ, आप CAPF के PYQ कर रहे हैं, इन PYQ को प्रैक्टिस करके क्या आपको अपने अंदर कॉन्फिडेंस आ रहा है कि यस मैं ये क्वेश्चन कर पाऊंगा? क्योंकि आपने देखा है टेंथ लेवल ज्यादा आया है, आपने क्या देखा है, टेंथ लेवल ज्यादा आया है, तो क्या एक कॉन्फिडेंस आपके अंदर बिल्डअप हो रहा है? Is confidence is building up in your body, yes और नो? क्योंकि कॉन्फिडेंस के बिना आप लाइफ में कुछ भी अचीव नहीं कर सकते। बस मैम सत्तर हो गए, दो तो बाकी है देव शर्मा, दो के बिना सत्तर कैसे होंगे, है ना? सेंचुरी कब होती है? हंड्रेड पे। 99 भी सेंचुरी में काउंट नहीं होता, है ना? अगला क्वेश्चन क्या कहता है? Which of the following correct definition of bacteriophage. Bacteriophage की सही डेफिनेशन क्या है? अब आपको समझना है कि भाई बैक्टीरियोफेज क्या है, ठीक है। बैक्टीरियोफेज क्या है ये आपको बताना है। एक बैक्टीरिया जो वायरस को डिस्ट्रॉय करता है, एक वायरस जो बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करता है, बैक्टीरिया जो अनदर बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करता है, या बैक्टीरिया जो आपका फंगी को डिस्ट्रॉय करता है। बोलिए जी राइट आंसर क्या आ जाएगा? डीएनए और आरएनए से बने होते हैं। जी हाँ, ये जो बैक्टीरियोफेज हैं ये डीएनए और आरएनए से बने होते हैं। तो डीएनए और आरएनए से क्या बना होता है? डीएनए और आरएनए से हमेशा वायरस बनते हैं। तो मेरे बच्चा यहाँ पे बहुत प्यारा क्वेश्चन है, क्लास टेंथ का पूछा गया क्वेश्चन है, क्लास टेंथ का पूछा गया क्वेश्चन है। बैक्टीरियोफेज वो वायरस है जो कि बैक्टीरिया को खत्म करता है। बैक्टीरिया को डिस्ट्रॉय करने वाले वायरस को बैक्टीरियोफेज कहते हैं। They are made up of genome DNA and RNA. आए बात समझ में? ओह माय गॉड, 69 लाइक्स हो चुके हैं, still one like is remaining for coming the 70। तो जल्दी से 70 लाइक पूरे कर दो मेरे बच्चा। मैम इतने प्यार से पढ़ा रही है, इतनी डीप कॉन्सेप्ट आपको दे रही है। क्लास टेंथ का क्वेश्चन है, lipoproteins which are large molecules, lipoproteins which are large molecules and transport the cholesterol in the blood stream are. जी हाँ, लाइपोप्रोटीन जो होते हैं ये लार्ज मॉलिक्यूल होते हैं और यही क्या करते हैं, यही कोलेस्ट्रॉल को ब्लड के अंदर देते हैं। किसके बने होते हैं? ये प्रोटीन मॉलिक्यूल है, ये फैट मॉलिक्यूल है, ये प्रोटीन और फैट दोनों ही मॉलिक्यूल है, या फिर ये लिपिड मॉलिक्यूल है। बोलो जी राइट आंसर क्या है? तो लाइपोप्रोटीन जो होते हैं यही कोलेस्ट्रॉल, कोलेस्ट्रॉल को हम क्या बोलते हैं?
एनिमल फैट कहते हैं। जी हाँ, कोलेस्ट्रॉल होता है एनिमल फैट। अब कोई बोलेगा मैडम मैं तो मीट मांस नहीं खाता, मेरी बॉडी में कोलेस्ट्रॉल क्यों आ गया? वो जो आप घी खा रहे हैं गाय का भैंस का, वो भी क्या है? कोलेस्ट्रॉल ही है। वो भी क्या है? वो भी तो एनिमल फैट है ना। तो एनिमल एनिमल फैट को कोलेस्ट्रॉल बोलते हैं। जी हाँ, कोलेस्ट्रॉल को एनिमल फैट बोलते हैं। और बच्चा लाइपोप्रोटीन के अंदर लाइप मतलब क्या होता है? लिपिड, प्रोटीन मतलब प्रोटीन, तो फैट और प्रोटीन दोनों ही पाए जाएंगे। राइट आंसर क्या आ जाएगा? ऑप्शन नंबर सी जाएगा। बहुत बढ़िया। आदर्श क्या रहे हैं? नमस्ते मैम। नमस्ते मेरे बच्चा, क्या हाल है आप सबके? चलो अगला क्वेश्चन। हाँ, थर्टी क्वेश्चन का सेट बना के लाई थी पीवाईक्यू में से भी और डेढ़ सौ क्वेश्चन बाकी है, ठीक है। थर्टी में थर्टी क्वेश्चन आज हम लोग करने वाले हैं। ट्वेंटी एट क्वेश्चन पर रह गए, तीन क्वेश्चन की देरी है बच्चा। बहुत एक्साइटेड हूँ इस सेशन को कराने के लिए। अगर आप मेरे साथ पढ़ेंगे तो मैं आपको हर शनिवार को पीवाईक्यू प्रैक्टिस कराऊंगी। अगर आप चाहते हैं कि मैम हमें पढ़ना है तो हर शनिवार को मैं पीवाईक्यू प्रैक्टिस कराने वाली हूँ आप लोगों को। अभी देखते हैं इस क्वेश्चन का right answer. Stomata in aquatic plants is, बच्चा एक्वेटिक प्लांट्स यानी कि जलीय पौधे के अंदर स्टोमेटा क्या होता है? पाया ही नहीं जाता बच्चा। फाउंड होता है सरफेसिस पे, अपर सरफेसिस पे होता है या फिर लोअर सरफेस पे पाया जाता है। बताओ जी कहाँ पे पाया जाता है आप लोगों का स्टोमेटा? एक्वेटिक प्लांट्स के अंदर। एक्वेटिक प्लांट्स जो होते हैं पानी में डूबे होते हैं, जैसे कि आपका लोटस हो गया, लोटस है वो आपका एक्वेटिक भी है और मिट्टी वाला भी है, तो उसकी पत्तियां क्या होती है? ऊपर की तरफ होती है, है ना, और पत्तियों पे पानी नहीं आता। तो बच्चा पत्तियों से क्या होता है? फोटोसिंथेसिस। तो बच्चा पत्तियां पानी के ऊपर होती हैं, तो बच्चा स्टोमेटा भी कहाँ पाया जाएगा? पानी के ऊपर पाया जाएगा। तो स्टोमेटा जो होता है वो अपर सरफेस पे पाया जाएगा। कहाँ पाया जाएगा? अपर सरफेस पे पाया जाएगा। बिल्कुल जी, I hope कि आप लोगों को सेशन मजा आ रहा होगा, क्वेश्चन प्रैक्टिस करने में कॉन्फिडेंस मिल रहा होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका control and coordination class tenth से पूछा गया क्वेश्चन है। मैम एक एक चैप्टर के नाम कैसे पता है? बच्चा इसी को एक्सपीरियंस कहते हैं। एक एक चैप्टर के नाम पता है because this is called experience. जी हाँ, अगर दस साल का एक्सपीरियंस लेके बैठे तो दस साल का एक्सपीरियंस ऐसे ही नहीं आया। दस साल के एक्सपीरियंस के लिए चैप्टर्स को खोल खोल के तोड़ मोड़ के पढ़ाए और उन तोड़ मोड़ के आपके आगे वो क्वेश्चन लाई हूँ जो एग्जाम में आएंगे। आप बस टिक लगाओ और आपका एग्जाम क्लियर हो जाएगा साइंस पोर्शन का। बच्चा which of the following is correct location of adrenal gland in body? Adrenal gland हमारी बॉडी में कहाँ पाई जाती है? किडनी के ऊपर, ठीक है। सबसे पहली बात, इन एड्रेनल ग्लैंड्स को हम क्या बोलते हैं? इमरजेंसी ग्लैंड बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इन एड्रेनल ग्लैंड्स को हम लोग इमरजेंसी ग्लैंड बोलते हैं। ये कहाँ पाई जाती है आपको मुझे ये बताना है। एड्रेनल ग्लैंड कहाँ पाई जाती हैं? These are known as the emergency gland. और ये आप लोगों की किडनी के ऊपर पाई जाती है। कहाँ पाई जाती है बच्चा? ये आपकी किडनी होती है, किडनी के ऊपर ये जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है, जी हाँ, किडनी के ऊपर जो आपको ट्रायंगल दिख रहा है पिरामिड शेप, इस पिरामिड शेप की होती है आप लोगों की एड्रेनल ग्लैंड। तो कोई बोले एड्रेनल ग्लैंड की शेप कैसी होती है? पिरामिड शेप होती है। कैसी होती है मेरे बच्चा?
पिरामिड शेप की पाई जाती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, अगला एक नंबर, अगला कहता है the aqueous solution of vinegar is known as. मेरे बच्चा विनेगर के अंदर जो विनेगर जो है वो एक्वस सॉल्यूशन है, विनेगर के अंदर कौन सा एसिड पाया जाता है? बहुत सिंपल क्वेश्चन, अगेन क्लास टेंथ का क्वेश्चन। तो तीस क्वेश्चन में से सिर्फ चार क्वेश्चन थे जो इलेवंथ ट्वेल्थ के आए थे, तीस में से बाकी छब्बीस क्वेश्चन जो है वो आप लोगों के नाइन्थ टेंथ लेवल के आए हैं। दो मेरे बच्चा राइट आंसर क्या जाएगा? Come on come on ma'am, book को मिक्सर करके डाल के शेक बना के पी जाऊंगा। ओके ओके मेरे बच्चा एसिटिक एसिड, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला बताओ क्या होता है। जी हाँ, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला बताओ क्या होता है जल्दी से। Come on guys, like and share करो और बताओ एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है। I really want to know. Acetic acid को हम क्या बोलते हैं? इथेनोइक एसिड बोलते हैं। एसिटिक एसिड को हम क्या बोलते हैं? इथेनोइक एसिड बोलते हैं। एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है जल्दी से बताइए। जी हाँ मेरे बच्चा, एसिटिक एसिड का फॉर्मूला क्या होता है जल्दी से बता दीजिए। बोलो बोलो जल्दी से। एसिटिक एसिड का formula C H three C double O H. जी हाँ, C H three C double O H. जी हाँ, ये था आपके इथेनोइक एसिड का फॉर्मूला। और इथेनोइक एसिड को बच्चा लाल चींटी के काटने से कौन सा एसिड आपकी बॉडी में फैलता है? जी हाँ, लाल चींटी के काटने से कौन सा एसिड आपकी बॉडी में फैलता है बताइए एक बार। लाल चींटी के काटने से कौन सा एसिड आपकी बॉडी में फैलता है? ये एक आपका कौन सा रिएक्शन होता है मेरे बच्चा? लाल चींटी के काटने से जो एसिड आपकी बॉडी में फैलता है वो कौन सा रिएक्शन करता है? तो मेरे बच्चा वो करता है आपकी बॉडी के अंदर न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन। ठीक है, और मेरे बच्चा यहाँ पे आप लोगों के लिए कुछ लेके आई हूँ, और वो क्या लेके आई हूँ बच्चा आप लोगों के लिए CAPF एग्जामिनेशन के लिए। जी हाँ, आप लोगों के CAPF एग्जामिनेशन के लिए टेस्ट सीरीज आ चुकी है। जी हाँ, इन टेस्ट सीरीज को देख के आप अपनी प्रैक्टिस को और मजबूत कर सकते हैं। बच्चा लगभग दो सौ टेस्ट आपको मिलेंगे और सारे के सारे टेस्ट बाइलिंगुअल है, इंग्लिश में भी है हिंदी में भी है। तो जो बच्चे अपनी टेस्ट सीरीज को परचेज करना चाहते हैं वो यहाँ पे कोड Y four three one S लगा के इसको परचेज करें। जी हाँ, अगर आपको टेस्ट सीरीज परचेज करनी है तो आपको कोड लगाना है वाई फोर थ्री वन एस। अब जो बच्चे अपने क्या कर रहे हैं कि मैम पेड कोर्स कब से आ रहा है और हमें पेड कोर्स में तैयारी करनी है, हालांकि पेड कोर्स एक मई से स्टार्ट हो चुका है, तो जो बच्चे अभी भी पेड कोर्स के लिए पढ़ना चाहते हैं उनके लिए बता दूं बच्चा पेड कोर्स कब से आ रहा है। ठीक है, तो पेड कोर्स के लिए आपको सबसे पहले कहाँ जाना है, हमारे स्टोर पे जाना है। ठीक है, आप लोग जाएंगे स्टोर पे, डेट इज अड्डा ट्वेंटी फोर सेवन। ठीक है, जब आप स्टोर पे जाएंगे, जी हाँ, जब आप स्टोर पे जाएंगे, किस पे बच्चा, स्टोर का नाम क्या है, हमारे स्टोर का नाम है हमारी ऐप, ठीक है। तो हमारी ऐप है अड्डा 24/7। तो सबसे पहले आप हमारी ऐप में जाएंगे, डेट इज अड्डा 24/7। यहाँ पे आप एक रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर से पहले तो ऐप को डाउनलोड करेंगे। ऐप को डाउनलोड करना बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई चार्ज नहीं लेगा ऐप को डाउनलोड करने का। यहाँ पे ये है आपके CAPF का बैच। CAPF का जो ACHIEVER बैच है वो 1 मई से चालू हो चुका है। ये पेपर 1 एंड पेपर 2 दोनों के लिए, ठीक है, ये पेपर 1 पेपर 2 दोनों के लिए। इसका प्राइस दिख रहा है 9000 रुपये, लेकिन मैं आपसे 9000 रुपये नहीं लूंगी। मैं कहती हूँ कि यहाँ पे कोड लगाओ Y431। जैसे ही आपने कोड लगा दिया Y431, ये बैच सिर्फ और सिर्फ 2000 रुपए का, ये 70 रुपीज भी कट हो जाएंगे। तो बाय यूजिंग कोड Y431, जी हाँ, जब आप कोड लगाएंगे Y431 तो ये बैच जो है ये सिर्फ आपको 2000 रुपए का मिल जाएगा। और जो CAPF की टेस्ट सीरीज आई है, जी हाँ, जो CAPF की टेस्ट सीरीज आई है उसके लिए कोड Y431S जाएगा। टेस्ट सीरीज के लिए कोड जाता है Y431S और आपके बैच के लिए Y431। और ये जो पीडीएफ है ये आपको कहाँ मिलेगा, तो ये पीडीएफ आपको मिलेगा नीचे दिए गए कमेंट बॉक्स में लिंक है बच्चा, डाउनलोड पीडीएफ फ्रॉम हेयर, तो वहां से आपको पीडीएफ मिलेगा। और क्योंकि आपको पता है ऐप में मैम ने अपना फ्री ग्रुप बना रखा है, जिस ग्रुप में आपको मुझे फॉलो करना है, और बच्चा वहीं पे आपको आज का पीडीएफ मिल जाएगा। तो क्लास ओवर करते ही इस पीडीएफ को मैं अपलोड कर देती हूँ। आप लोग सेशन को लाइक एंड शेयर करना। अगर आपका इंटरेस्ट रहा तो कमेंट बॉक्स में फिल कर दो। हर शनिवार या संडे आप लोगों के लिए CAPF के ऐसे ही PYQ लेके आती रहूंगी। कमेंट बॉक्स को कमेंट से फिल कर दो कि yes ma'am we like the session, और आप हर वीकेंड हमारे लिए PYQ सेशन लेके आया करो, ठीक है, बिल्कुल जी। और इसी के साथ कन्याकुमारी, कश्मीर टू मैं कन्याकुमारी, तो कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक बच्चे यहाँ पे हैं, जैसे कि राज है, रवि कुमार है। चलो जी, तो मिलते हैं हम लोग कल आपसे 12 बजे रेगुलर टाइम पे। जब तक के लिए जय हिंद, जय Mahakal, love you to all guide, love you. और ऐप को डाउनलोड कर ले, सेशन को लाइक एंड शेयर करना मत भूले, और चैनल को अभी के अभी क्या करे, टन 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 बेल आइकन को हिट करके सब्सक्राइब कर ले। जय हिंद मेरे बच्चा।